नमस्ते, कैसे हो आप सब? तो जो हमारी पहली पार्ट थी वीडियोस की, उसमें हमने डिस्कस किया कि rario क्या है, वो आपके लिए क्या-क्या नई चीज़ें लेकर आने वाला है और हमारी काफ़ी अच्छी डिस्कशन हुई। काफ़ी आपके सवाल भी थे जिनका जवाब आपको मिला। काफ़ी लोगों ने जाके नए पैक्स ख़रीदे, बहुत सारे अच्छे कार्ड्स भी आए जिनके लिए मैं बहुत खुश हूँ। बट अभी सबके मन में एक ही सवाल है कि ये गेम को आप खेलोगे कैसे। तो मैंने सोचा कि एक छोटा सा 5 स्टेप का वॉक थ्रू आपके लिए बनाऊँ जिससे आप समझ पाओ कि ये गेम आप कैसे खेल पाओगे। तो पहला स्टेप काफ़ी सिंपल है, आप D3 पे जाओगे, जो rario का ऐप है, वहाँ पे जाके आप ये देखो कि क्या गेम्स अवेलेबल है, क्या मैचेस अवेलेबल है। कोई भी मैच आप जाके सिलेक्ट करिए एंड वो मैच आप खेल सकते हैं। अब सिंपल कॉन्सेप्ट है, जो आपके पास कार्ड्स है आप वही कार्ड्स के साथ मैच खेल सकते हो। जो आपके पैक से कार्ड्स निकले आप उसके साथ ही मैच खेल सकते हो। ऐसा नहीं है कि एक लिस्ट ऑफ प्लेयर्स है जिससे आप सिलेक्ट कर पाओ, नहीं, जो कार्ड्स आपके पास है उसके साथ आप खेल सकते हो। अब कैसे खेलोगे, सिंपल कॉन्सेप्ट है। दो टीम एक मैच में खेलेंगे, करेक्ट? दो अलग-अलग टीम, कभी बारबाडोस और ट्रिनबैगो, कभी दो और अलग टीम। तो अभी आपके पास एक सेट ऑफ कार्ड्स है, उनमें से आपको अपने कार्ड्स पिक करने हैं वो मैच के लिए। तो फॉर एग्जाम्पल अभी आपको चाहिए एक टीम बनाने के लिए तीन प्लेयर। उन तीन प्लेयर्स में से एक एक, एक प्लेयर होना चाहिए अलग-अलग टीम से। तो एक होना चाहिए, समझो आज है ट्रिनबैगो और बारबाडोस का गेम, तो एक ट्रिनबैगो से और एक बारबाडोस से। इसके अलावा दूसरा रूल क्या है कि ये तीन कार्ड्स में से एक होना चाहिए बल्लेबाज और दूसरा होना चाहिए गेंदबाज। ये दोनों एक एक कार्ड अलग होने चाहिए। जो आपका तीसरा कार्ड है कोई भी हो सकता है, बैटर, कीपर, ऑलराउंडर, बॉलर, कोई भी कार्ड हो सकता है। अगर आप मेरे जैसे ऑलराउंडर के फ़ैन हो तो आप ऑलराउंडर ज़रूर सेलेक्ट करिएगा वो थर्ड कार्ड में। बट ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि आपके जो दो कार्ड होने चाहिए, जो पहले दो कार्ड, एक बैटर होना चाहिए और एक कीपर होना चाहिए। ऑल्सो आपके जो तीन कार्ड्स है उनमें से एटलीस्ट एक एक अलग-अलग टीम से होना चाहिए वो प्लेयर। तो ये हो गया आपका टीम का फिक्सअप, जो आपका कॉन्सेप्ट है। एक बार वो फिक्स हो गया, आपकी टीम हो गई रेडी। अभी आपको क्या करना है, ये कार्ड आप फ्री में कोई भी कॉन्टेस्ट में डाल सकते हो एंड बहुत सारे प्राइजेस जीत सकते हो। सिंपल सी बात है। बट बेस्ट पार्ट क्या है कि समझो आपकी टीम अच्छी नहीं चली, आपके जो कार्ड्स है वो ठीक से नहीं चल पाए, प्लेयर्स ठीक से नहीं खेले, इसका ये मतलब नहीं है कि कार्ड चला गया। वो कार्ड हमेशा आपके साथ ही रहेगा, आप ये आगे भी यूज़ कर सकते हो ये कार्ड्स एंड आप कार्ड्स जीत भी सकते हो। जो दिन आपकी टीम, जो आपके सेट ऑफ कार्ड्स है वो अच्छे से चले, आपकी टीम सही बनी, वो दिन आप और कैश प्राइजेस भी जीत सकते हो, कार्ड्स भी जीत सकते हो। बट नहीं चली तो वो कार्ड्स आगे भी आप यूज़ कर सकते हो। कहाँ यूज़ कर सकते हो, CPL ख़त्म हो गया, नो प्रॉब्लम, उसके बाद आएंगे अलग-अलग T20 leagues, आएगा world cup, T20 world cup, तो ऐसे और बहुत सारे मौके होंगे जहाँ पे आप ये कार्ड यूज़ कर सकते हो। आप जब मार्केट प्लेस लॉन्च होगा, इंडिया पाकिस्तान गेम के दिन पर मैच, जो, जो दिन पे मैच है वही दिन पे गेम लॉन्च होगा, मार्केट प्लेस लॉन्च होगा, एक्शन पैक दिन होगा आप सबके लिए, तो आप वो कार्ड्स आगे पीछे बाय कर सकते हो, सेल कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास ऑलरेडी होंगे एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप ये कार्ड को आगे हर एक टूर्नामेंट में भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हुई ये स्टेप्स कि आप गेम कैसे खेल पाओगे। उसके अलावा अगर आपको rario का कॉन्सेप्ट वापस समझना है, मैंने लिंक डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो आप जाके वो जो पहली वीडियो है वापस भी देख सकते हैं। अगर आपने पैक अब तक नहीं खरीदा तो ज़्यादा रुकिए मत, क्योंकि प्राइजेस आगे और बढ़ सकते हैं। तो लिंक मैंने वापस डाली हुई है डिस्क्रिप्शन में पैक्स की, तो जाके जल्दी से जल्दी अभी जाके पैक खरीदिए। एंड उसके अलावा आपके पास कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स में डाल सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा हर सवाल का आपका जवाब दूँ, आपकी हेल्प जितनी हो पाए कर पाऊँ। एंड उसके अलावा वीडियो को हमेशा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करके रखें, ताकि जो और मेरे पास इन्फॉर्मेशन हो मैं आप तक पहुंचा पाऊँ और आपकी मदद कर पाऊँ। हैप्पी विनिंग।